So guys, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप play store यूज़ करते हो और play store के अंदर आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ गई है, something went wrong try again later, कुछ इस तरह से देख सकते हैं, something went wrong try again. किसी भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं, डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं अपने play store से, यूज़ ही नहीं कर पा रहे हैं अपने play store को प्रॉपर तरीके से, तो इसका सॉल्यूशन क्या है आज की वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको play store को ओपन करना है। play store को ओपन करने के बाद प्रोफाइल पर क्लिक करिए ऊपर की तरफ, और यहाँ पर आपको क्या करना है, आपकी जो जहाँ से आप डाउनलोड करते हैं, आप वाईफाई या इंटरनेट का किसी का मोबाइल डेटा का यूज़ करते हैं तो उसको आप सेटिंग को चेक करना होगा। तो वह कहाँ से करेंगे आप, यहाँ पर सेटिंग पे आइएगा। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर नेटवर्क प्रेफरेंसेस पर क्लिक करना है, app download preferences, auto app और ऑटो प्ले। यहाँ पर ऐप डाउनलोड प्रेफरेंसेस पर आपको क्लिक करना है। आस्क मी एवरी टाइम है, ओवर वाईफाई ओनली है तो आपको ओवर एनी नेटवर्क पर क्लिक करके ओके कर देना है। ओवर एनी नेटवर्क पर क्लिक करके आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको क्या करना होगा, सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और नीचे ऐप्स पर क्लिक करना है। उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार देखने को मिल रहा है। सर्च बार बार आपको play store सर्च करना है। play store को सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर play store आ चुका है। play store को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है, नीचे क्लियर डेटा लिखा है, इसको क्लियर ऑल डेटा कर देना है। ठीक है, आपको यहाँ से play store का क्लियर ऑल डेटा करना है। देन यहाँ से बैक आना है। ऊपर आपको देखने को मिल रहा है एयरप्लेन मोड, एयरप्लेन मोड को ऑन कर देना है। अगर आपकी नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, इंटरनेट से रिलेटेड, तो वो भी आपका यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। तो आप जो है एयरप्लेन मोड को फिर से बंद कर दें, आपका एयरप्लेन मोड से प्रॉब्लम होगी तो वो सॉल्व हो जाएगा। देन उसके बाद आपको क्या करना होगा उस बात का भी आपको ध्यान देना है। ठीक है, ये तो आपने काम कर लिया होगा। देन उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर फिर से स्क्रॉल करना है, नीचे ऐप्स में आना है, मैनेज ऐप्स में आना है और यहाँ पर आपको play store को सर्च करना है। तो सर्च कर लेते हैं play store. जो मैं आपका बता रहा हूँ एज इट इज़ आपको करना होगा। और मैं ये भी बता दूँ, मेरे पास जो अभी मोबाइल है वो है रेडमी का। तो play store आ चुका है, ओपन करते हैं। यहाँ पर डेटा यूजेस लिखा हुआ है। यहाँ पर आप जैसे डेटा यूजेस पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में यहाँ पर कुछ इस तरह से सेटिंग आ जाएगी। डेटा यूजेस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके सामने सेटिंग्स आएंगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह से दिखाएगा। आपको नीचे मोबाइल डेटा लिखा है, ये आपका बंद है तो ऑन कर दे, बैकग्राउंड डेटा बंद है तो ऑन कर दे। अगर ये दोनों की वजह जगह आपको यहाँ पर लिखा मिले डिसेबल, अगर आपको डिसेबल लिखा मिलता है और वो ऑन हो तो उसको बंद आपको कर देना होगा। ठीक है, यहाँ पर ब्लू होगा, अगर डिसेबल लिखा है सामने ब्लू कलर का हो रखा है उसको आपको बंद कर देना है, अनेबल कर देना है मतलब। ठीक है, बस आपको ये काम करना होगा तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.